हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero three historiography इतिहास लेखन का lesson by lesson important topics पढ़ने वाले हैं और आज हम टॉपिक नंबर थ्री वस्तुपरकता और व्याख्या पढ़ने वाले हैं। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, Exam में पूछा भी जा सकता है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट है कि अपनी नोटबुक लेकर बैठें, वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि वस्तुपरकता कहते किसे हैं, वस्तुपरकता होता क्या है। तो कहा जाता है कि जब अतीत की किसी घटना को इतिहासकार द्वारा यथार्थ रूप में प्रस्तुत किया जाता है तो ऐसे पूरे वर्णन को, ऐसे पूरे संवाद को हम क्या कहते हैं, वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं, वस्तुपरकता कहते हैं। कोई अतीत में घटना घटी और जो बताने वाला व्यक्ति है, जो इतिहासकार है, उसने सेम एज इट इज रूप में बताया जिस तरीके से वो घटना घटित हुई थी, तो उसको हम वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं या वस्तुपरकता कहते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अब बताने वाला व्यक्ति किस चीज़ पे मेन फोकस होना चाहिए उसको, तो तथ्यों के आधार पर बताया जाना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे कहा जाता है कि वस्तुपरकता में इस बात का ध्यान रखा जाता है कि तथ्यों को किस तरह से रखा गया, किस तरह से बताया गया, किस तरह से प्रस्तुत किया गया। तथ्य, तथ्य क्या होते हैं, प्रमाण, साक्ष्य, तथ्य कहा जाता है। ठीक है, समझ में आता है। इतिहासकार को, बताने वाले व्यक्ति को निष्पक्ष होना चाहिए। वहां पे क्या होना चाहिए, निष्पक्ष, किसी एक की तरफ उसका झुकाव नहीं होना चाहिए कि वो एक तरफ से ही बोल रहा है। तो यहाँ पे कहा जाता है कि निष्पक्ष होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इतिहासकार को अपनी निजी धारणाओं को छोड़कर, जो उसका निजी पर्सनल थिंकिंग है ना, निजी धारणाओं को छोड़कर प्रमाणों और सत्यता में विश्वास रखना चाहिए। जो प्रमाण है, जो प्रूफ है, जो साक्ष्य है, उसके ऊपर बिलीव करना चाहिए, ना कि उसकी निजी धारणा क्या है, वो क्या मानता है, वो क्या सोचता है, उसके ऊपर वहाँ पे नहीं बात करना चाहिए, ये बोला जाता है। यहाँ पे एक विचारक आते हैं, इतिहासकार आते हैं, पीटर नोविक। ठीक है, तो पीटर नोविक भी वस्तुपरकता के ऊपर बोलते हैं। पीटर नोविक क्या बोलते हैं, पीटर नोविक का कहना था कि इतिहासकार को एक तटस्थ और निष्पक्ष न्यायाधीश की भांति होना चाहिए। तटस्थ क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति जो एक नदी के किनारे पे खड़ा है और दोनों पक्षों को देख रहा है कि कौन सही है कौन गलत है, किसी एक तरफ जाके नहीं बोल रहा है। ठीक है, दोनों पक्षों को देखकर, ठीक है, तटस्थ मतलब एक जगह खड़ा होकर दोनों को, दोनों को देखना, किसी का एक का साथ नहीं देना। निष्पक्ष मतलब क्या कि किसी की तरफ से नहीं बोलना, समझना चीजों को, जो सही है उसकी तरफ से बोलना, निष्पक्ष होकर। तो पीटर नोविक कहते हैं कि इतिहासकार को जो वस्तुपरकता बता रहा है, जो वस्तुपरकता कर रहा है, उसको एक जज की तरह होना चाहिए जो तटस्थ हो, ठीक है, दोनों को देखे, दोनों को समझे और निष्पक्ष अपना फैसला सुनाए, वस्तुपरकता करे। ठीक है, वस्तुपरकता में निष्पक्ष होना, तटस्थता होना की जरूरत क्यों है, यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है, आपके मन में होना चाहिए। सपोज करो कोई इंसिडेंट हुआ, ठीक है, इंसिडेंट हुआ और इतिहासकार जो इंसिडेंट को बताने के लिए गया है वो किसी एक पक्ष की तरफ पूरा तरह से झुक कर बता रहा है, एक ही पक्ष का साइड लेकर बता रहा है, तो दूसरे पक्ष के साथ क्या हो गया, अन्याय हो गया। तो यहाँ पे कहा जाता है कि इतिहासकार को हमेशा तटस्थ रहना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए। ठीक है, जांच पड़ताल करके तथ्यों के आधार पर, जो तथ्य हैं उसके आधार पर, प्रमाणों के आधार पर सत्यता की जांच करके वस्तुपरकता करना चाहिए, उसको प्रस्तुत करना चाहिए, वो वस्तुपरकता कहलाता है, वो इतिहासकार का इंपॉर्टेंट रोल रहता है। यहाँ पे एक एग्जांपल और लेके चल सकते हो। आप में से बहुत सारे लोग जो होंगे इंटरेस्टेड होंगे न्यूज़ देखने में, न्यूज़ देखते भी होंगे, मैं भी न्यूज़ का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ठीक है। तो न्यूज़ में क्या होता है, आप दो चैनल ले लो, एक तो सबसे पहले भाई डीडी न्यूज़ ले लो और दूसरा ले लो कोई भी प्राइवेट न्यूज़ चैनल ले लो, आज तक, जी न्यूज़, कोई भी ले लो, एबीपी, कोई भी ले लो। अब इन दोनों न्यूज़ों के अंदर में वस्तुपरकता कौन सा चैनल कर रहा है, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। डीडी न्यूज़ क्या करता है कि किसी जगह पे इंसिडेंट हुआ, कोई घटना हुआ, या मान लो प्रधानमंत्री ने झंडा फहराया, ठीक है, तो डीडी न्यूज़ के ऊपर में छोटा सा हेडलाइन आ रहा होता है, या जो स्पीकर होता है वहाँ पे, जो एंकर होता है, वो सिर्फ बोलता है प्रधानमंत्री द्वारा पंद्रह अगस्त को लाल किले पे झंडा फहराया गया। अब जो प्राइवेट न्यूज़ चैनल वाला है वो क्या बोल रहा है, प्रधानमंत्री इस कार से यहाँ पे आए, ठीक है, उन्होंने ये कपड़ा पहन रखा था, उन्होंने ये साफा पहन रखा था, उन्होंने ये किया, ये देखो इस तरह झंडा फहरा रहे हैं, ये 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 बस ऐसा खींचा, ऐसा करके उन्होंने बताया। अब वस्तुपरकता क्या है, इन दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस है, आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो वहाँ पे कौन निष्पक्ष होकर बोल रहा है, ठीक है, कौन तटस्थ होकर बोल रहा है, ठीक है, और कौन किस तरीके से बोल रहा है, आप यहाँ पे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका क्या लॉजिक है यहाँ पे, ठीक है, समझ में आता है। तो पीटर नोवी का क्या कहना था कि इतिहासकार को एक तटस्थ और निष्पक्ष की भूमिका में होना चाहिए, न्यायाधीश की भांति होना चाहिए, और वह तभी वो वस्तुपरकता कर सकता है। साथ साथ में उसे कहते हैं कि उसे किसी वकील या फिर किसी प्रचारक की भूमिका में नहीं होना चाहिए, क्योंकि वकील क्या करता है कि जिसका केस लड़ रहा है, चाहे वो व्यक्ति सही हो चाहे गलत हो, उसका साथ देता है, ठीक है। प्रचारक क्या करता है, अगर मैं इलेक्शन कैंपेनिंग कर रहा हूँ, ठीक है, और मैंने किसी को हायर किया है कि तुम मेरे लिए प्रचार करो, भले ही मैं बहुत बड़ा गद्दार इंसान हूँ, बहुत बड़ा देशद्रोही हूँ, पर फिर भी वो जो जिस व्यक्ति को मैंने हायर किया है वो हमेशा मेरे लिए अच्छा ही करेगा, वहाँ पर प्रचार में मेरे लिए मेरी बड़ाई ही करेगा। रीज़न क्या है, क्योंकि भाई उसका काम हुआ है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि किसी प्रचारक या फिर किसी वकील की भूमिका में इतिहासकार को नहीं होना चाहिए वस्तुपरकता करते समय, ठीक है, ये कहा जाता है। थोड़ा सा हम यहाँ पे पश्चिमी पश्चिमी इतिहास लेखन की बात करें कि पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में वस्तुपरकता का क्या रोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में हम बोलते हैं वस्तुपरकता एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में। पश्चिमी इतिहास लेखन में वर्षों से वस्तुपरकता महत्वपूर्ण आधार रहा है इतिहास लेखन का, ठीक है। परंतु कई सारे जो दार्शनिक रहे, चाहे कई सारे इतिहासकार रहे, उन्होंने वस्तुपरकता को व्यर्थ बताया है पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में कि वस्तुपरकता क्या एक व्यर्थ है, बेकार है। परंतु इस धारणा को नज़रअंदाज करते हुए बहुत सारे इतिहासकारों ने, ठीक है, अपने विश्व स्तर पर वस्तुपरकता को प्रस्तुत किया, अपने वस्तुपरकता की तस्वीर प्रस्तुत करी है इतिहास लेखन के अंदर में।
कहने का मतलब क्या कि पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में कई सारे इतिहासकार थे जिन्होंने बोला कि वस्तुपरकता क्या है, व्यर्थ है, बेकार है, पर फिर भी इन चीज़ों को ध्यान में रखकर विश्व के स्तर पर जो वस्तुपरकता पश्चिमी मीडिया के अंदर में प्रस्तुत किया गया है, पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पे प्रत्यक्षवादी, प्रत्यक्षवादी विचारक के तौर पर जाने गए, जो संस्थापक के तौर पर जाने जाते हैं, अगस्तक करके विचारक हैं, वो यहाँ पे कहते हैं कि प्राकृतिक विज्ञानों में प्रयोग की गई आगंतुक प्रणाली को इतिहास और मानवीय प्रयोग में लाए जाने की आवश्यकता है। वो ये कहते हैं कि सजेशन देते हैं कि आप जब वस्तुपरकता की बात करते हो तो जो प्राकृतिक विज्ञान में प्रयोग की जाती है, जो मेथड प्रयोग किया जाता है, उस प्रणाली का हमें इतिहास और मानवीय प्रयोग में लाए जाने की आवश्यकता है। जिस तरह हम इतिहास लेखन करते हैं उस समय उसको यूज़ करने की ज़रूरत है। वहाँ पे तीन अवस्थाओं की भी बात करते हैं कि प्राकृतिक तीन अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं, किस अवस्थाएं से समाज गुजरता है, उन तीनों अवस्थाओं को भी हमें स्टडी करने की ज़रूरत है। तो पहली अवस्था में कहते हैं कि प्राकृतिक घटनाओं को, जो भी प्राकृतिक घटनाएं हो रही हैं वो सारी देवी शक्ति का परिणाम है, वो ये मानकर चलते हैं। ठीक है, दूसरी अवस्था में वो कहते हैं कि मानव का जो मस्तिष्क है, जो मानव मन है, वो क्या किशोर है, वो अभी, अ, मैच्योर नहीं है, किशोर अवस्था में है, ठीक है, यंग है, ठीक है। और इस काल में ऐसा माना जाता है कि जो भी प्राकृतिक प्रक्रियाएं हो रही है, जो भी चीज़ें इंसिडेंट घट रहा है, वो सारी रहस्यमयी शक्तियों के द्वारा घट रहा है। ठीक है, तीसरी अवस्था के अंदर में अगस्त्य के द्वारा ये कहा जाता है कि मानव का जो मस्तिष्क है वो मैच्योर हो चुका है, परिपक्व हो चुका है, और इस समय ये माना जाता है कि इसमें जो भी प्राकृतिक घटनाएं घट रही हैं उसके पीछे सही से उसको जानने के लिए क्या घटना घट रही है, किस तरह से घट रही है, उसको जानने के लिए अवलोकन की जरूरत है, एनालाइज करने की जरूरत है, उसको समझने की जरूरत है, और अवलोकन के सहारे ही हम उस घटनाओं को समझ सकते हैं, ये यहाँ पर बोला जाता है अगस्त्य के द्वारा। तो उन्होंने तीन स्टेज रखा सबके सामने कि अगर आप जब वस्तुपरकता कर रहे हो तो तीन स्टेज के अंदर में बढ़ जाना चाहिए, जिसमें पहला स्टेज, अगर मान लो आप बहुत छोटे हो, पहला स्टेज पे हो, तो वहाँ पे हम चीज़ों को ये मानकर चलते हैं कि जो भी घटना घट रही है वो सारी क्या है, देवी शक्ति के द्वारा हो रही है। ठीक है, दूसरे स्टेज में हम ये मान के चलते हैं कि आप थोड़े से यंग हुए हो तो वहाँ पे देवी शक्ति तो नहीं बोलते, पर आप ये कहते हो कि किसी ना किसी तरह से तो रहस्यमयी चीज़ है, जो रहस्यमयी तरीका है, रहस्यमयी शक्ति है जिसके थ्रू ये चीज़ें हुई हैं। पर आप जब मैच्योर हो जाते हो, एक परिपक्व हो जाते हो, तो वहाँ पे ये कहते हैं जो भी घटना हुई है, ठीक है, या जो भी घटना हुआ है, ठीक है, उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा, कोई ना कोई रीज़न होगा, हमें उसे एनालाइज करने की ज़रूरत है, अवलोकन करने की ज़रूरत है। एनालाइज करेंगे तभी हम उसको समझ सकते हैं, तभी हम उसके ऊपर कुछ बोल सकते हैं। यहाँ पे तीन स्टेज के ऊपर में बात करते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और भी आता है, जैसे मैंने कहा प्रत्यक्षवाद के संस्थापक अगस्तक, तो प्रत्यक्षवाद होता क्या है? तो प्रत्यक्षवाद का अर्थ होता है सामाजिक घटनाओं का प्रत्यक्ष रूप से निरीक्षण करके निजी निष्कर्ष, किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जाना। मतलब जो भी समाज के अंदर में घटना घट रही है ना, उसका सही से तरीके से निरीक्षण करना, फिर उसके बाद एक निष्कर्ष पे पहुंचना, वो कहलाता है प्रत्यक्षवाद। ठीक है, तो यहाँ पे अगस्तक का वस्तुपरकता से क्या लेना देना, तो जो प्रत्यक्षवाद है वो भी यही कहता है कि भैया अगर कोई घटना घट रही है समाज के अंदर में तो उसको निरीक्षण करो, उसके बाद एक निष्कर्ष पे पहुंचो। वस्तुपरकता भी यही कहता है कि जो भी प्रमाण है, जो भी तथ्य हैं, उसकी सत्यता की जांच करो, जांच पड़ताल करो, ठीक है, प्रमाणों को समझो, ठीक है, किसी निष्पक्ष होकर उस पर पहुंचो। और ये भी यही कहता है। तो दोनों की लॉजिक जो है सेम मिलते हैं, जिसके कारण से यहाँ पे अगस्तक का भी एग्जाम्पल दिया जाता है। ठीक है, वस्तुपरकता का आधार अगर बात करोगे, वस्तुपरकता का आधार क्या रहा है, तो 19वीं शताब्दी के जर्मनी के जो एक इतिहासकार रहे नाइबर और रानके, ठीक है, इन दोनों का मतलब माना जाता है बहुत बड़ा योगदान माना जाता है वस्तुपरकता के सपोर्ट में और वस्तुपरकता के विस्तार में। ठीक है, इन्होंने इतिहास लेखन की विवेचनात्मक पद्धति के आधार पर वस्तुपरकता को योगदान दिया। ठीक है, और वस्तुपरकता के इतिहास लेखन के इतिहास लेखन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल माना इन्होंने। ठीक है, रानके ने और नाइबर ने, दोनों का योगदान बहुत बड़ा माना जाता है वस्तुपरकता के अंदर में। यहाँ पे अब थोड़ा सा और भी मैं बात करना चाहूँ कि अगर आ, ये क्वेश्चन आ गया, वस्तुपरकता और व्याख्या क्या है इसको बताइए, विवेचनात्मक अध्ययन कीजिए, ऐसा करके कुछ भी क्वेश्चन आ गया तो आप लिखोगे क्या? तो जो भी मैंने डेफिनेशंस बताई हैं, जो भी मैंने आपको समझाया है, वो बाय एग्जांपल आप यूज़ कर सकते हो, लिख सकते हो। ऑलमोस्ट आपको सिर्फ 500 वर्ड में लिखना है और इतना इनफ होगा, आप लिख सकते हो। थोड़ा सा अगर कम पड़ता है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, आप बुक का सहारा ले सकते हो। एंड लास्ट आप सीधा कमेंट बॉक्स में आइए, कमेंट कीजिए, वहाँ पे अपनी चीज़ें बताइए। कुछ डाउट रहता है, I will clear that doubt. और कुछ समझ में नहीं आ रहा तो आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करके भी पूछ सकते हैं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. एक रिक्वेस्ट लास्ट और रहने वाली है आप सभी स्टूडेंट से कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आपको कोई टॉपिक लगता है कि छूट रहा है, मैंने कोई टॉपिक करवाया नहीं है, ठीक है, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट करके कि सर ये वाला टॉपिक MHI 03 का छूट रहा है, आप ये भी करवा दीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, then I will do that topic. ठीक है, अभी हमने 3 टॉपिक कर चुके हैं, बाकी टॉपिक अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो जाइए प्लेलिस्ट के अंदर में MHI 03 के सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.